देखिए, बात करते हैं अंडर के बारे में, ठीक है। अंडर और बेनेथ जो है ना, इन दोनों का प्रयोग एक ही है, ठीक है। अंडर मतलब भी क्या होता है, किसी चीज़ के छत्र छाया में, जैसे मान लीजिए एक पेड़ लगा हुआ है और उस पेड़ के छत्र छाया में कोई नीचे बैठा हुआ है, तो वो सब क्या चीज़ें होती हैं, वो होता है आपका अंडर, और वही प्रयोग होता है बेनेथ का भी, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए he was sitting under the tree या बेनेथ द ट्री, तो ये दोनों ही आंसर सही है। The cat is sitting under the table या बेनेथ द चेयर, ये दोनों ही चीज़ें सही हैं, ठीक है। He was sitting under the tree, तो अंडर द ट्री हो चाहे बेनेथ द ट्री हो, इन दोनों का प्रयोग बिल्कुल सही होता है, इसमें कोई भी गलत नहीं है, ठीक है। अंडर का एक और प्रयोग होता है, इसको देख लेते हैं। अंडर का प्रयोग होता है, अंडर का प्रयोग अधि, अ, के अधीन के अर्थ में होता है। के अधीन मतलब जैसे मान लीजिए कोई, अ, एक क्लास है तो शिक्षकों के अधीन पूरे बच्चे हैं, ठीक है, माता पिता के अधीन पूरे जो है घर के सदस्य हैं, ठीक है, तो फैमिली मेंबर्स हैं, तो ये होता है अंडर मतलब। A writer is under the publisher, जैसे जो राइटर होता है ना वो पब्लिशर के क्या होता है, अंडर होता है, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेशन क्योंकि क्यों अंडर होता है, क्योंकि राइटर जो चीज़ लिखता है ना उसको पब्लिश कौन कराता है, पब्लिशर कराता है, तो इसलिए राइटर अंडर होता है और पब्लिशर ही राइटर को क्या करता है, पैसे देता है बुक का। Administration is under the government, administration जो होता है ना, शासन जो, प्रशासन जो होता है ना, वो शासन के अंतर्गत होता है, मतलब मुख्यमंत्री के अंतर्गत कौन होता है, कलेक्टर। तो मुख्यमंत्री हो गया गवर्नमेंट वाला और एडमिनिस्ट्रेशन हो गया आपका प्रशासन, ठीक है, तो प्रशासन जो है शासन के अंतर्गत होता है। सी वॉज अंडर एज, एक तो अंडर का प्रयोग ये भी होता है कि के अंतर्गत, तो वह जो है अंडर एज है, मतलब उस जो उम्र चाही गई है उससे अंडर एज है। I have under rupees two hundred, है ना, मेरे पास जो है ना दो दो सौ रुपये के अंदर है, ठीक है, तो अंडर का प्रयोग के अंदर के अर्थ में भी होता है, के अधीन के अर्थ में भी होता है, ठीक है, तो ये था under. Thank you for watching.